दोस्तों आखिर कैसे एक चलती ट्रेन ब्रीज से उतर कर सिधा नदी में जागिरी इसे भारत का सबसे बड़ा रेल हादसा माना जाता है दरसलिये घटना 6 जून 1981 किया जब एक नो डिबोगी ट्रेन बियार के मांसी से सहरसा के लिए जारी थी ट्रेन ने कुछी दूरी तय की थी कि मोसम खराब हो गया और तेज आंदी के साथ साथ बारिस भी होने लगी जिसके चलते सभी यात्रियों ने ट्रेन की खिड़कियां बंद कर दी थी तबी ट्रेन बागमती नदी पर बने पूल नंबर 51 से गुजरी रही थी कि अचानक यात्रियों ने ट्रेन में एक जोरदार जटका मैसूस किया और ट्रेन के पिछले साथ डिबे एंजीन से अलग ओकर पूल को तोड़ते हुए नदी में जागिरे लोग मदद के लिए चिलाने लगे लेकिन जब तक लोग वहां पहुँचे तब तक करीब 800 लोग काल के मुह में समा चुके थे तब गोता कोरोने नदी में कई हपतों तक गोते लगा कर लासो को निकाला था पर अब सबसे बड़ा सवाल है कि आखिर इस हाथसे के पीछे क्या रिजन था तो आपको बता दे कि इसका असली कारण तो आज तक पता नहीं चल पाया लेकिन दो कारण बताए जाते हैं पहला ये कि ट्रेन के सामने एक भेंस आ गई थी जिसे बचाने के लिए लोको पायलेट ने एमर्जेंसी ब्रेक लगाए और ट्रेक पर फिसलन के कारण ये हाथसा हो गया वह इंकुछ का कहना कि उस वक्त तेज तुफान के साथ बारिस हो रही थी तो यात्रियों द्वारा सभी खिड़किया बंद कर लेनी के वज़े से तेज हवाओं के क्रोस करने के सारे रास्ते बंद हो गए थे इसे में भार ही दबाव की वज़े से ट्रेन पलट गई